हेलो बैंकर्स, आज मैं जिस मुद्दे पर आपसे डिस्कशन करने वाला हूँ, आज जिस विषय पर मेरी आपसे चर्चा होगी वो आईआईबीएफ के रिवाइज्ड सिलेबस और उसकी strategy पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। और जिस पर्टिकुलर पेपर की strategy मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे इसे हम प्रिपेयर करेंगे वो होगा Indian economy and Indian financial system. आज इस पूरे विषय पर मेरी आपसे ठीक से चर्चा होगी कि कैसे हमें प्रिपेयर करना है इस पर्टिकुलर पेपर को। As you know, IIBF has made some certain changes in old syllabus and two new paper have been added. First one is Indian Economy and Indian Financial System and second one is Retail Banking and Wealth Management. ये दो नए पेपर जोड़े गए हैं आपके नए सिलेबस में। इसका मतलब ये है कि जहाँ पहले आप तीन पेपर दिया करते थे ओल्ड सिलेबस में, अब वहाँ पर सिर्फ आपको चार पेपर देने हैं बजाय तीन पेपर के। तो ये एक चेंज आया है कैरिकुलम में और कुछ सिलेबस में भी चेंज किया गया है। जो ओल्ड सिलेबस था उसमें कुछ चेंज किया गया है, कुछ नए पेपर ऐड किए गए हैं। तो उनकी strategy क्या होनी चाहिए इस पर मैं आज से डिस्कशन करूँगा ताकि आपकी प्रिपरेशन को सही तरीके से नई दिशा दी जा सके। तो आज Indian Economy और Indian Financial System जिस पर्टिकुलर पेपर की strategy पर मैं चर्चा करूँगा ये वो पेपर होगा। सबसे पहले ये देख लेते हैं कि जो नया सिलेबस है, जो चेंज हुआ है कैरिकुलम में, जो चेंज हुआ है सिलेबस में, वो चेंज क्या है। तो सबसे पहले अगर हम लोग चेंज को देखें तो अब आपको तीन पेपर्स की बजाय चार कुल पेपर देने हैं। फर्स्ट वन is या फर्स्ट पेपर होगा Indian economy Indian financial system. ये बिल्कुल नया पेपर है जो इस बार ऐड किया गया है, मतलब पेपर नया है। सिलेबस अगर आपको मैं इसका ठीक से बताऊँगा तो सिलेबस वही है, पुराना वाला सिलेबस है, पुराने वाले जो आपके पेपर्स थे उनमें ही कुछ मॉडिफिकेशंस किए गए हैं, उनको ही कम ज्यादा करके ये पेपर्स जोड़े गए हैं। तो पहला पेपर होगा Indian economy and Indian financial system. Second paper होगा principle and practices of banking PPB, जो आप ओल्ड सिलेबस में भी देते रहे हैं। तीसरा पेपर या थर्ड पेपर होगा accounting and financial management for banking, जो पिछले सिलेबस में यानी ओल्ड सिलेबस में एएफबी के नाम से हुआ करता था। और फोर्थ पेपर जो इस बार नया जोड़ा गया है वह है retail banking and wealth management. ये पेपर हाल फिलहाल में ऐसा है जिसमें ज्यादातर टॉपिक्स बिल्कुल नए हैं। तो ये चार पेपर्स हैं जो अब आपको तीन पेपर की बजाय देने हैं मई 2023 ऑनवर्ड्स, इस मई 2023 के एग्जामिनेशन से। ईच पेपर है फोर मॉड्यूल, सारे पेपर्स के पास चार मॉड्यूल है, मॉड्यूल ए, बी, सी और डी, जिनमें इन पेपर के पूरे सिलेबस को डिवाइड किया गया है। तो ये चार पेपर हैं जो आपको देने हैं। स्पेशली मेरी आज जिसमें आपसे बातचीत होगी वो Indian economy Indian financial system होगा। देखिए बैंकर्स, पहली चीज तो ये है कि बहुत पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आप प्रिपरेशन अपनी शुरू करें, क्योंकि दो नए पेपर जुड़ने से एक चीज तो ये हो गया कि आपका सिलेबस बहुत वास्ट हो गया है। इसलिए ऐसे बैंकर्स जो पहली बार एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं वो ज्यादा डिलेमा में है कि क्या सिलेबस होने वाला है या कैसे पेपर होगा, क्या strategy होगी जिससे हम इस पेपर को इजीली प्रिपेयर कर सके और इजीली क्रैक कर सके। तो आज मैं उस strategy पर आपसे ठीक से चर्चा करूँगा और वो विषय होगा Indian economy Indian financial system. तो सिलेबस वास्ट हुआ है, बहुत ज्यादा टफ पेपर अभी भी नहीं हुआ है, क्योंकि अगर आप ओल्ड सिलेबस में देखेंगे तो जो पीपीबी का मॉड्यूल वन था उस मॉड्यूल वन को ही वहाँ से हटा के Indian economy, Indian financial system में Indian financial system वाला हिस्सा ऐड कर दिया गया है। Indian Economy के कुछ बेसिक टॉपिक्स भी इसमें ऐड कर दिए गए और पूरा पेपर एक नया बन गया Indian Economy और Indian Financial System के नाम से। तो बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं हुए हैं, कम ज्यादा किया गया है और कुछ बेसिक टॉपिक्स को इंक्लूड कर दिया गया है। पहली चीज। दूसरी चीज, Indian Economy के लिए बहुत ज्यादा आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आप प्रिपरेशन शुरू करें, क्योंकि इकोनॉमी के बहुत बेसिक टॉपिक से इसमें ऐड किए गए हैं और वो ये टॉपिक ऐड किए गए हैं जो आप अपने एकेडमिक ईयर से सुनते चले आ रहे हैं, या दूसरा वो टॉपिक है जो आपके बैंकिंग के लिए बहुत जरूरी है। पहले तो ये जानना है दोस्तों कि आईआईबीएफ ने इन चेंजेस को किया क्यों है। बैंक में काम करने के दौरान आपने ये फील किया होगा कि जो अभी का प्रेजेंट बैंकिंग सिनेरियो है, जो प्रेजेंट बैंकिंग कल्चर है, उसमें बहुत सारा चेंज आ गया है। Financial System में, फाइनेंशियल मार्केट में, फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स में बहुत सारे चेंज आ गए हैं। इन चेंजेस से बैंक एम्प्लॉय ठीक से अवेयर हो सके ताकि बैंकिंग फंक्शंस स्मूथ हो सके, इन सबको ध्यान में रखे बहुत ब्यूटीफुली डिजाइन किया है आईआईबीएफ ने अपना नया कैरिकुलम। तो दो नए पेपर जुड़े, इससे पेपर थोड़ा सा सिलेबस आपका वास्ट हुआ है, लेकिन कुछ बहुत ज्यादा कठिन होने वाला नहीं है। अब देख लेते हैं कि Indian economy, Indian financial system का सिलेबस क्या होने वाला है इस नए कैरिकुलम में और उसकी क्या strategy होगी। तो चार मॉड्यूल होंगे, मॉड्यूल ए, बी, सी और डी। मॉड्यूल ए है Indian economic architecture. Indian economic architecture में अगर हम देखेंगे, module A Indian economic architecture में अगर हम देखेंगे तो बहुत बेसिक टॉपिक्स रखे गए हैं। Indian Economy का एक ओवरव्यू है, क्या है Indian Economy, इकोनॉमी और इकोनॉमिक्स में क्या डिफरेंस है, ये आप हमेशा से सुनते चले आ रहे हैं, बेसिक जानकारी आपको होगी इस चीज की। Sectors of Indian economy, Indian economy में कितने सेक्टर्स हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी, बहुत बेसिक सी जानकारी ये भी आपने अपनी बेसिक किताबों में इसको पढ़ रखा है पहले से, तो बहुत कोई बड़ा टॉपिक नहीं, छोटे-छोटे ये दोनों टॉपिक हैं। Economic planning, five year planning, NITI Aayog, planning commission को कैसे रिप्लेस करके आए, इस विषय में थोड़ी बहुत बातचीत होगी। एमएसएमई क्या है, social infrastructure, globalisation, economic reform, ये सारे थ्योरेटिकल टॉपिक है। तो ये पूरा पेपर थ्योरेटिकल ही होने वाला है, इसलिए आपके लिए तैयारी करना कोई बहुत ज्यादा कठिन नहीं होगा। क्लियर है? इकोनॉमिक रिफॉर्म में आप जब 1991 का रिफॉर्म, रिफॉर्म पढ़ेंगे तो उसमें लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, ये तीन पिलर्स आपको मेनली दिखते हैं। उनमें ही ग्लोबलाइजेशन को यहां पर अलग से डिफाइन किया गया है। तो इकोनॉमिक रिफॉर्म से रिलेटेड ये है, कोई नया अलग से ये टॉपिक नहीं, ये दोनों एक जैसे ही टॉपिक है। फॉरेन ट्रेड पॉलिसी क्या है Indian Economy में, इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशंस में आप वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ, इन सब पर चर्चा करने वाले हैं। क्लाइमेट चेंज, जो आप लोगों ने यूएनओ का क्लाइमेट चेंज देखा होगा, सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर बातचीत हुई है, और कौन-कौन से इश्यूज हैं जो Indian Economy इस समय फेस करी। तो अगर आप रूटीन थोड़ा बहुत न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, अपनी एकेडमिक ईयर में थोड़ा बहुत भी इकोनॉमी पढ़ा है, तो वहां से ये सारे टॉपिक लिए गए हैं। दूसरी बात यह है कि अगर आप इसको ठीक से देखें तो जो मॉड्यूल ए है वो पूरा बेसिक स्ट्रक्चर है, यानी बेसिक कॉन्सेप्ट से इकोनॉमी के रखे गए हैं। कोई बहुत कठिन टॉपिक है, कोई बहुत बड़ा टॉपिक नहीं रखा गया, ये कोर इकोनॉमी नहीं रखी गई है। तो बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। पेपर जरूर ये नया जुड़ा है, लेकिन सिलेबस आपके लिए आसान ही होने वाला है।
मॉड्यूल बी में अगर हम देखेंगे तो ये economic concept related to banking, ऐसे कॉन्सेप्ट्स को रखा है आईआईबीएफ ने जो बैंकिंग से रिलेटेड हैं, जो बैंकिंग फंक्शंस को स्मूथ कर सकते हैं, उन्हीं विषयों को यहाँ पर रखा गया है। तो फंडामेंटल्स क्या है इकोनॉमी के, माइक्रो और मैक्रो इकोनॉमिक्स में क्या डिफरेंस होता है, सप्लाई एंड डिमांड, ये आपका कोर इकोनॉमी का एक टॉपिक है। सप्लाई क्या है, सप्लाई साइकिल्स क्या होती हैं, फ्लक्चुएशन डिमांड का कैसे होता है, डिमांड कर्व शिफ्ट कैसे होता है, ये बहुत बेसिक सी जानकारी यहाँ पर भी है। बहुत बड़ा सिलेबस इसका नहीं रखा गया है। जब मैं आपके साथ क्लासेस करता रहूँगा लगातार तो आपको क्लियर हो जाएगा कि सप्लाई एंड डिमांड में बहुत बेसिक जानकारी ही रखी गई है। Money supply and inflation, bank में काम करने के दौरान आप इससे रूबरू होते रहे हैं। मनी सप्लाई और इन्फ्लेशन थोड़ी बहुत जानकारी आपको है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और आप बैंकर्स इस पर ठीक से काम करते हैं तो ये भी आपके लिए एक फैमिलियर टॉपिक है। थ्योरी ऑफ इंटरेस्ट और बिजनेस साइकिल, ये दोनों छोटे-छोटे टॉपिक हैं, थ्योरेटिकल टॉपिक है, कोई बहुत बड़ा टॉपिक नहीं। इस पे कुछ केस स्टडीज आपको मिल सकते हैं, तो एक एक दो दो नंबर के इस पे क्वेश्चंस मिलते चलेंगे। मॉनेटरी पॉलिसी, आप वाकिफ है मॉनेटरी पॉलिसी से, रेपो रेट क्या होता है, रिवर्स रेपो रेट क्या है, आरबीआई की पॉलिसी रेट्स क्या है, आरबीआई के रिजर्व रेट क्या है, ओपन मार्केट ऑपरेशन क्या है, इन सब पर इस टॉपिक पे रखा गया है, चर्चा होगी। सिस्टम ऑफ नेशनल अकाउंट और जीडीपी पर चर्चा होगी। जीडीपी आप रेगुलर बेसिस पर सुनते रहते हैं, न्यूज़पेपर में लगातार आता रहता है, तो जीडीपी क्या है, जीवी क्या है, दोनों में क्या अंतर है, दोनों एक तरीके से सिमिलर कैसे हैं, इन सब पर चर्चा होगी। और यूनियन बजट है आपके साथ, है ना, यूनियन बजट में सरकार की इनकम क्या है, एक्सपेंडिचर क्या है, इस पर ठीक से डिस्कशन होना है। तो अगर आप मॉड्यूल ए और मॉड्यूल बी दोनों को देखें तो ये दोनों ही इकोनॉमी के बेसिक कॉन्सेप्ट पर बात कर रहे हैं। इन दोनों की प्रिपरेशन बहुत आसान है। अगर आप बेसिक कोई बुक इकोनॉमी की, Indian Economy की उठा लेंगे तो भी आपका काम हो जाएगा, या बेसिक एनसीईआरटी भी अगर आप ले लेंगे तो भी आपका कम से कम ये दोनों मॉड्यूल प्रिपेयर हो जाएगा। लेकिन एक बात आपको ध्यान में रखनी है कि मॉड्यूल ए और मॉड्यूल बी को एक फ्लो में आप पढ़ेंगे, यानी मॉड्यूल को जंप मत करिएगा, क्योंकि दोनों ही अगर आप ठीक से देखें तो मॉड्यूल ए और मॉड्यूल बी बहुत ठीक तरीके से डिजाइन किया गया और एक दोनों एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है। मॉड्यूल सी और मॉड्यूल डी, इसमें कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो थोड़ा कंपेरेटिवली कठिन होने वाले हैं, लेकिन हैं ये बेसिक्स ही। मॉड्यूल सी है इंडियन फाइनेंशियल आर्किटेक्चर, तो यहाँ पर फाइनेंशियल प्रोडक्ट, फाइनेंशियल मार्केट, इन सब पर बातचीत होगी। पहला जो मॉड्यूल था वो इकोनॉमिक आर्किटेक्चर था, तो Financial System का क्या ओवरव्यू है ये देखेंगे। इंडियन बैंकिंग स्ट्रक्चर, चूंकि आप बैंक में काम कर रहे हैं तो इंडियन बैंकिंग स्ट्रक्चर ये टॉपिक जैसे आप ओपन करते हैं आपको ज्यादातर चीजें ऐसी मिलेंगी जिनको आपने पहले से पढ़ रखा है या अपनी प्रैक्टिकल, अपनी बैंकिंग की रूटीन लाइफ में आप इनसे फैमिलियर हैं। इंडियन, इंडियन बैंकिंग लॉज में दो लॉज आप पढ़ने वाले हैं, आरबीआई एक्ट 1934 और banking regulation act BRA act 1949। इस पर तो आप रेगुलर बैंक पे काम करते होंगे, आरबीआई के बहुत सारे सर्कुलेशंस आपके ऑफिस में आते रहते होंगे, बैंक्स में आते रहे होंगे। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट कौन कौन से हैं, डेवलपमेंट के माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूट कौन कौन से हैं, इस पर बातचीत होगी।
एनबीएफसीज क्या है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज कैसे काम करती हैं, आरबीआई की गाइडलाइंस क्या है, उनके फंक्शंस क्या हैं, उनके ऑब्जेक्टिव्स क्या है, इस पर चर्चा होगी। इंश्योरेंस प्रोडक्ट और इंश्योरेंस कंपनीज पर बात होने वाली है। Indian financial system में जो रेगुलेटिंग अथॉरिटीज हैं उनके जॉब्स क्या हैं, उनके रोल्स क्या हैं, जिसमें हम लोग आरबीआई, आईआरडीए, पीएफआरडीए, सेबी, इन सब पर डिस्कशन है इस टॉपिक में। और क्या बैंकिंग सेक्टर में रिफॉर्म रहा है, तो ये मॉड्यूल सी पूरा और पूरा फाइनेंशियल स्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट कर रहा है। मॉड्यूल डी थोड़ा बड़ा भी है और कंपेरेटिवली थोड़ा सा कठिन इसलिए है क्योंकि इसके जो टॉपिक हैं उनको आप रूटीन लाइफ में नहीं सुनते हैं। जब आप इकोनॉमी और Financial System को पढ़ने जाते हैं तो ही ऐसे टॉपिक आते हैं, इसलिए थोड़ा सा ये मुश्किल होने वाला है। यहां से क्वेश्चन ज्यादा बनने की संभावना है। क्लियर है इतनी बात? अब आगे देखते हैं क्या है। मॉड्यूल डी जो है आपका वो financial products and financial services से रिलेटेड है। तो अगर आप मॉड्यूल ए और मॉड्यूल बी को कंपेयर करें तो वो दोनों इंटर रिलेटेड हैं। मॉड्यूल सी और मॉड्यूल डी को अगर आप कंपेयर करेंगे तो ये दोनों इंटर रिलेटेड हैं। आप किसी भी मॉड्यूल को बिना जंप किए अपनी प्रिपरेशन करिए ताकि बार बार आपको रिवाइज ना करना पड़े, रिवीजन कम से कम आपका हो। रिवीजन कम से कम होने का मतलब यह है कि मैं आपको रिवीजन कम करने के लिए नहीं कह रहा हूं, बस आप पढ़ाई ऐसी करते चले ताकि रिवीजन कम करना पड़े, इसलिए मॉड्यूल को बिना जंप किए उसी फ्लो में आप पढ़ते चलें। फाइनेंशियल मार्केट में ही आपका मनी मार्केट और कैपिटल मार्केट हम लोग दोनों देखेंगे। फाइनेंशियल मार्केट के ही दोनों पार्ट हैं, तो जैसे ये दोनों टॉपिक तैयार होते हैं फाइनेंशियल मार्केट अपने आप आपका प्रिपेयर होगा। फिक्स्ड इनकम मार्केट में डेप्ट और बॉन्ड मार्केट देखेंगे, जिसको आप मनी मार्केट में अपने अपने बैंक में काम करने के दौरान या अपने एकेडमिक ईयर में सुना जरूर होगा। फॉरेन एक्सचेंज मार्केट क्या है, इंटरनेशनल मार्केट में मार्केट डायनेमिक्स, ये दोनों छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं, कोई बहुत बड़े टॉपिक नहीं है। मर्चेंट बैंकिंग सर्विसेज क्या है, आपको पता है कि बैंक अपनी कोर बैंकिंग सर्विसेज के साथ-साथ अब बहुत सारे और फाइनेंशियल एक्टिविटीज को परफॉर्म कर रहा है, बहुत सारी और फाइनेंशियल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है। उन्हीं एक्टिविटीज में मर्चेंट बैंकिंग है। डेरिवेटिव क्या है, जब आप कैपिटल मार्केट पढ़ते हैं तो डेरिवेटिव मार्केट कैपिटल मार्केट का ही पार्ट है, तो ये दोनों एक दूसरे से इंटर रिलेटेड और छोटे-छोटे टॉपिक हैं। फैक्टोरिंग और फॉरफेटिंग एक छोटा सा टॉपिक है, कोई बड़ा टॉपिक नहीं है। वेंचर कैपिटल क्या है, जब कोई फर्म एस्टैब्लिश होता है, जब स्टार्टअप होता है, उसको स्टार्टअप को शुरू करने के दौरान और बीच में उसे फंड की रिक्वायरमेंट होती है तो वेंचर कैपिटलिस्ट वहां पर इन्वॉल्व हो जाते हैं। लीजिंग फाइनेंस और हायर परचेस, असेट्स कैसे क्रिएट करना है, लीज क्या है और हायर परचेस किसको किया जाता है, तो ये छोटा-छोटा टॉपिक है और सारे थ्योरेटिकल टॉपिक हैं, इसलिए बहुत आसान होगा ये आपका पढ़ने, आपको पढ़ने के लिए। Indian Economy अपने आप में सीरियस सब्जेक्ट है, इसलिए इसको ऐसा मत समझिएगा कि सीरियस है तो बहुत ज़्यादा आपके लिए कठिन भी होगा। मैंने पहले ही आपसे कहा कि पीपीबी के मॉड्यूल ए में ही चेंज करके आपका Indian economy Indian financial system एक नया सब्जेक्ट आपको दे दिया गया है। म्यूचुअल फंड्स आप बैंक में काम करने के दौरान या बैंक में प्रिपरेशन के दौरान या जब आप अपने फ्रेंड सर्कल में बातचीत करते होंगे तो म्यूचुअल फंड आपने लगातार सुना होगा। म्यूचुअल फंड्स क्या हैं, एनएवी क्या है, म्यूचुअल फंड के फंक्शंस किस तरीके से हैं, बैंक कैसे इसमें सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज में हम लोग क्रेडिट रेटिंग देखेंगे और क्रेडिट स्कोर क्या है, इन सब पर बातचीत होगी। जब आप बैंक में लोन डिस्ट्रीब्यूट करते होंगे तो इस शब्द को लगातार सुनते होंगे, कस्टमर की क्रेडिट को देखते होंगे, तो ये आपके लिए एक फैमिलियर टॉपिक होने वाला है। इंश्योरेंस प्रोडक्ट, जब मैं आपको या जब आप इंश्योरेंस कंपनीज पढ़ते हैं तो ही आप इंश्योरेंस प्रोडक्ट देख लेते हैं। पेंशन फंड्स, आपके बैंक में पेंशनर आते हैं, पेंशन फंड्स कौन कौन से हैं, पेंशन कैसे काम करते हैं, इस पर बातचीत होगी। पैरा बैंकिंग की एक सामान्य सी गाइडलाइन है, छोटा सा टॉपिक है, और रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट फंड क्या है। तो ये चार मॉड्यूल हैं और चारों मॉड्यूल एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड हैं। इससे बिना मॉड्यूल को जंप किए आप बेसिक से बेसिक कॉन्सेप्ट से ही शुरू करिएगा, आपका ये पेपर बहुत ईजिली प्रिपेयर हो जाएगा। मॉड्यूल डी थोड़ा सा कंपेटिवली मॉड्यूल ए, बी और सी से बड़ा है। तो ये नया चेंज हुआ है आईआईबीएफ के कुल कैरिकुलम में, कुल सिलेबस में, क्लियर है। और Indian economy, Indian financial system पर मेरी आपसे strategy पर जो बात हुई है, आप उसे फॉलो करते चले, आपके लिए प्रिपरेशन करना ईजी हो जाएगा। आपको ये अपनी strategy भी बना सकते हैं। मैं हमेशा कुछ मंत्रास बताता हूं जो प्रिपरेशन के लिए बहुत ज़रूरी हैं और कुछ साइट्स हैं जिनको आप रेगुलर बेसिस पर विजिट करते चलेंगे। इन साइट्स से आप फैमिलियर होंगे, इन साइट्स को आप लगातार देखते भी होंगे, लेकिन अब इनको प्रिपरेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है। जो गाइडलाइंस इन पे आ रही हैं, जो सर्कुलर इशू किया जा रहा है, उन पर आपको ध्यान देना है। इनमें से R B I dot O R G dot in और पी आई बी, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की साइट से, इसको आप थोड़ा इस पे विजिट फ्रिक्वेंटली करिएगा क्योंकि यहाँ पर आपको ठीक न्यूज़ मिलेंगी। तो जिन मंत्रास की मैं बात कर रहा था, ये सिर्फ आपके JAIIB एग्जामिनेशन के लिए ही नहीं, बल्कि आप जो भी और एग्जामिनेशन देंगे उनके लिए ये मंत्रास हमेशा इसको अपने साथ रखिएगा। आप सबसे पहले अपने सिलेबस को जानें, आपकी पढ़ाई अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग ही होनी चाहिए। आप ऐसा तो नहीं कि ओल्ड सिलेबस पढ़ रहे हैं या जो टॉपिक आपके सिलेबस में नहीं है वो मत पढ़ें। तो सिलेबस के अकॉर्डिंग आपकी प्रिपरेशन होनी चाहिए। स्टडी आपकी रेगुलर होनी चाहिए। ये आपके लिए थोड़ा कठिन काम है, लेकिन अब रेगुलर होना पड़ेगा क्योंकि बैंक में आप 9 से 5 की जॉब करते हैं, उसके बाद पढ़ना लगातार थोड़ा कठिन हो जाता है, लेकिन आपको रेगुलर स्टडी करनी होगी ताकि आपका सिलेबस टाइम पर खत्म हो सके। दूसरा है, आप रेगुलर रिवाइज करें। आप जितना ज़्यादा पढ़ेंगे वो पढ़ाई आप तक पहुंची कि नहीं पहुंची है, आपकी प्रिपरेशन ठीक, ठीक हुई है हुई नहीं है, ये आप रेगुलर रिवाइज करके और मॉक टेस्ट लगातार देके ही जान पाएंगे, क्योंकि आपकी क्वेश्चंस पर प्रैक्टिस होना लगातार जरूरी है। और अपने आप को एनालाइज करते चलें कि आपकी प्रिपरेशन अभी कहां पर स्टैंड करती है। तो ये आपकी strategy होनी चाहिए। बेसिक कॉन्सेप्ट है, बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आप प्रिपरेशन करें। इकोनॉमी के आसान टॉपिक्स ही रखे गए हैं। आप चाहें तो इस strategy को फॉलो कर सकते हैं या आप कोई अपनी नई strategy बना सकते हैं। अगर आपको लगता है कि ये सेशन आपके लिए यूजफुल रहा है तो मैक्स टू मैक्स इस सेशन को शेयर करें ताकि और भी लोग इससे, अ, लाभ ले सकें, बेनिफिटेड हो सकें इस सेशन से। तो बहुत आसान तरीके से, बहुत कूल होके, बहुत पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आप प्रिपरेशन करें। हम लोग लगातार आपके साथ हैं। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।